नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब सुमन करना चाहती है मौली का पर्दाफाश, जबकि पूरा परिवार उसके झूठ के नीचे दब चुका होता है, सब उसे सच मान रहे होते हैं। तो यहाँ पर अंशुमन भी देता है सुमन का साथ, जहाँ पर जब बड़ी माँ होती है सुमन को कमरे के अंदर बंद कर देती है, बोल देती है कोई भी दरवाज़ा नहीं खोलेगा और सुमन ये पूजा नहीं करेगी। तो वहाँ पर अंशुमन कमरे में आ जाता है, सुमन का हाथ पकड़ कर ले कर आता है सबके सामने। तो फिर बड़ी माँ को बस गुस्सा आ रहा होता है, बहुत गुस्से के साथ बोल देती है कि हमने कहा था कि कोई भी दरवाज़ा नहीं खोलेगा और तुम सुमन को खुद यहाँ पर लेकर आए हो। तो फिर वहाँ पर बोल देता है कि सुमन मेरी पत्नी है और सुमन इस पूजा को पूरा करेगी। तो फिर सुमन उस पूजा को पूरा करती है, जहाँ पर अंशुमन खुद अपने हाथों से सुमन का व्रत खोलता है। अमोली और नंदन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि वो उन दोनों को एक साथ नहीं देखना चाहते हैं। तो वहाँ पर अब जल्द ही सुमन भी खेलेगी बहुत बड़ा खेल, जहाँ पर जल्द ही वो घर को वारिस देने वाली है, परिवार को बताने वाली है सच्चाई कि वो है प्रेग्नेंट। अब वो सच में प्रेग्नेंट है या फिर नहीं, ये तो आने वाले एपिसोड से पता चलने वाला है, जहाँ पर परिवार को पता चलने वाला है कि सुमन इस घर को वारिस देने वाली है। तो वहाँ पर सुमन को भी अपनाते हुए नजर आएंगे और अमोली के भी चंगुल में फंस चुकी हैं। तो क्या सुमन सच में दे पाएगी परिवार को वारिस?